जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel पर पुनः स्वागत है। दोस्तों, हज़ारों की संख्या में कक्षा ग्यारहवीं के स्टूडेंट ने कमेंट कर दिया कि सर हमें हिंदी का पेपर दे दीजिए, हिंदी का पेपर दे दीजिए। तो हम बहुत ही मुश्किल से ले आए हैं दोस्तों। चलिए देख लेते हैं इन सभी पेपरों को। चलिए दोस्तों, आपका समय रहेगा ढाई घंटे का और पूर्णांक रहेगा अस्सी नंबर का। ठीक है दोस्तों, चलिए ये सभी निर्देश आपको पढ़ना है। ठीक है, प्रश्न एक से लेकर, देखिए प्रश्न क्रमांक एक से लेकर पाँच तक वस्तुनिष्ठ रहेंगे। ठीक है, ये सभी आप पढ़ लीजिए। हम डायरेक्ट क्वेश्चन कराते हैं क्योंकि आपके पास समय नहीं है। ठीक है, क्योंकि आपके पास क्या है दोस्तों, समय नहीं है, आपके पास बहुत सीमित समय बचा है। चलिए देखिए, सही विकल्प का चयन करना है। देखिए पहले दिया है कबीर की भाषा को कहा जाता है। कबीर की भाषा को क्या कहा जाता है दोस्तों, इसमें से आपको जो सही लगता है उसमें क्लिक करना है। यदि आपको सोल्यूशन चाहिए तो कमेंट करिए, मैं सोल्यूशन भी दूंगा। ठीक है, अभी मैं पेपर दिखा रहा हूँ। ठीक है, चलिए देख लीजिए, ये रहा पेपर। खंड खंड का पथिक निम्न की रचना है, किन की रचना है आपको लिखना है। देखिए निम्न में से छायावादी कवि कौन है, तो आपको बताना है इनमें से कौन से छायावादी कवि हैं। देखिए अमृत राय किस प्रसिद्ध लेखक के पुत्र हैं, तो आपको बताना है कि अमृत राय किस प्रसिद्ध लेखक के पुत्र हैं। कुएं की खुदाई किस औजार से की जाती है, तो आपको बताना है कुएं किस प्रकार खोदा जाता है। देखिए अब हम देख लेते हैं दोस्तों, हमारा दूसरा क्वेश्चन जो होता है वो होता है रिक्त स्थान यानी खाली स्थान भरने वाला। देखिए ये जो खाली स्थान दिख रहा है और ये जो ऑप्शन दिए हैं, इन्हीं ऑप्शन में से आपको भरना है खाली स्थान को। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम देख लेते हैं। देखिए चित्रपट संगीत का पर्याय है, क्या पर्याय है दोस्तों, लता मंगेशकर से, नूरजहां से। यदि हम दोस्तों बता रहे हैं कि आपको सोल्यूशन चाहिए तो कमेंट करिए, हम तुरंत सोल्यूशन देंगे। ठीक है, सभी क्वेश्चन को देख लीजिए, हम क्वेश्चन इसमें दिखाएंगे बस। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन दिखाएंगे, यदि आपको आता है तो आपका समय बचेगा, यदि नहीं आता तो बेझिझक दोस्तों कमेंट करना, हम आपको क्या करेंगे, उत्तर भी प्रोवाइड करा देंगे। ठीक है, क्वेश्चन तीसरा देख लीजिए, सत्य और असत्य यानी सत्य कथन और असत्य कथन, इसमें से हमें छांटना है दोस्तों कि कौन सा सत्य है और कौन सा असत्य है बताना है। ठीक है, पंचवटी काव्य महाकाव्य का किस श्रेणी में आती है, तो आपको बताना है कि पंचवटी महाकाव्य किस श्रेणी में आती है। ठीक है दोस्तों, देखिए भक्ति काल के प्रमुख कवि सूर, तुलसी, मीरा और कबीरदास हैं, तो आपको बताना है बताना है कि हैं कि या नहीं है तो सत्य है तो सत्य में लगाना, असत्य है तो असत्य लिख देना वहाँ। ठीक है दोस्तों, देखिए इसी प्रकार सभी प्रश्न दिए गए हैं। ठीक है, चलिए हम आगे बता देते हैं। देखिए सही जोड़े, चौथा नंबर हमारा क्या है दोस्तों, सही जोड़े बनाइए। क्या है, सही जोड़े बनाइए। देखिए यदि आप अच्छे से पढ़ें तो जो शुरू में आए थे उसी प्रश्नों को घुमा के अब सही जोड़े बना दिया है। ठीक है दोस्तों, देख लीजिए ये है कबीरदास का जन्म हुआ था, कब हुआ था, आपको कहाँ हुआ था, कबीरदास का जन्म कहाँ हुआ था आपको पता है, तुरंत लगा देंगे। ठीक है, तरसी जो रो तरस, देखिए तरसी जी रो महेरो, ये किस किसने कहा था? आपको तुरंत लगा देना है। स्वर सामग्री अनुपम मिश्र, शेखर जोशी, कहानी उपन्यास सम्राट कौन है? तो कहानी उपन्यास सम्राट जो है कौन है दोस्तों? प्रेमचंद है। तुरंत मार देना। चलिए हम बताएंगे नहीं अभी, मन करता है कि बता दें, लेकिन अभी नहीं बताएंगे, ठीक है। आपको कमेंट करना होगा, ठीक है। एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर लिखिए। क्यों हम ऐसा कह रहे हैं? क्योंकि देखिए आपके पास समय नहीं। मैं सोच रहा हूँ कि मान लीजिए आप केवल प्रश्न देखना चाहते हैं, आपको आ रहा होगा तो देखिए हम प्रश्न दिखा रहे हैं, ठीक है। तो यदि नहीं आ रहा तो बेझिझक कमेंट करना, हम उत्तर इसका प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। इसमें कोई क्या है शर्म की बात नहीं है। देखिए ये एक, एक शब्द या एक वाक्य में हमें उत्तर देना है इनका। देखिए मीराबाई आजीवन किस इष्ट देव की आराधना करती थी? तो मीराबाई किसकी करती थी? जिसकी करती थी यहाँ लिख देना है तुरंत, ठीक है दोस्तों। ईद का चांद होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है दोस्तों? वाह वाह वाह, कितना इजी आया है दोस्तों, बहुत दिनों बाद दिखाई देना, इतना भर लिखना है। चलिए आगे, किन्हीं दो महाकाव्यों एवं दो खंड काव्यों का नाम लिखिए, ये तो और इजी है। मुझे केवल मात्र पाँच रुपए चाहिए वाक्य को शुद्ध करना। देखिए मुझे केवल मात्र पाँच रुपए चाहिए, इसको आप देखिए गलत लिखा है, इसे आपको सही लिखना है, ठीक है। कबीर जी ने कुम्हार को किसका प्रतीक माना? देखिए इसी प्रकार सब दिए गए हैं। छठवां देख लेते हैं हम। चलिए, भक्ति काल को स्वर्ण युग क्यों कहा जाता है? आपको परिभाषित करना है कि भक्ति काल को स्वर्ण युग क्यों कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अथवा वो नहीं आ रहा तो मीराबाई ने कृष्ण की भक्ति किस रूप में की? देखिए यदि आप समझदार हैं तो देखिए मीराबाई कृष्ण की भक्त, भक्त थी, तो यहाँ मीराबाई आजीवन किसकी इष्ट देव की आराधना की? तो श्री कृष्ण की। देखिए कुछ उत्तर तो ऐसे होते हैं दोस्तों आपको घुमा के दे देता है, उस उन्हीं प्रश्नों से आप यदि पूरा पढ़ लेते हैं तो दो चार दस नंबर ऐसे ही मिल जाते हैं। इसीलिए कहते हैं प्रश्न सही से पहले पढ़ लिया करो, ठीक है। चलिए देख लेते हैं जनसंचार के प्रमुख दो माध्यमों के नाम लिखिए। आपको जनसंचार के प्रमुख दो माध्यम के नाम लिखना है बस, अथवा नहीं आ रहा तो छायावादी काव्य के आधार पर स्तंभों कवियों के नाम लिखना है, ठीक है। चलिए देख लीजिए, मानव शरीर का निर्माण किन पांच तत्वों से मिलकर बना? क्षितिज जल पावन गगन समीरा, पांच तत्वों से बना शरीरा, ठीक है। अथवा रीतिकाल के प्रमुख कवियों के नाम लिखना है आपको। प्रगतिवादी की दो विशेषता बतानी है। देखिए कितना इजी है प्रगतिवादी, देखिए अथवा में दिया सुमित्रा नंदन पंत निराला छायावादी के साथ साथ किस वाद से जुड़े थे, तो बताना है किस वाद से जुड़े थे दोस्तों। चलिए हम आगे आपको दिखा देते हैं आपके क्वेश्चन, ये रहा आपकी स्क्रीन पे। देखिए देखिए राम भक्ति शाखा के प्रमुख कवि तुलसीदास जी ने अपना प्रसिद्ध ग्रंथ रामचरितमानस मुख्य रूप से किस छंद में लिखा है, आपको बताना है। अथवा देखिए आधुनिक काल का आरंभ किस युग से, किस युग से माना जाता है, आपको ये भी करना है। देखिए इसमें से एक करना है दोस्तों, हम बार बार बोल रहे हैं कि यदि आप दोनों करेंगे तो आपको फुल मार्क्स नहीं मिलेंगे, यदि आप एक करते हैं तभी आपको अच्छे नंबर मिलेंगे और बढ़िया रहेगा, ठीक है। नहीं दोनों करेंगे तो एक काट दिया जाएगा पहली बात, और दूसरे का नंबर भी नहीं मिलेगा।
देखिए ग्यारहवां, पथिक का मन कहाँ विचराना चाहता है, पथिक का मन कहाँ विचरना चाहता है, ठीक है। अथवा देखिए भारत का प्रथम समाचार वाचक किसे माना जाता है। चलिए बारहवां देखिए, जन जनसंचार के आधुनिक माध्यम कौन कौन से हैं, अथवा ये नहीं आ रहा तो आप दूसरा नंबर करिए, किसान अपने व्यवसाय से क्यों पलायन कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आप स्क्रीनशॉट इन सभी क्वेश्चनों को ले लीजिए जल्दी से, हम दिखा दे रहे हैं। ये रहे आपके सारे क्वेश्चन, देख लीजिए दोस्तों। फिर सत्रहवां से आगे का दिखा देते हैं, ये देखिए सत्रहवां से आगे का उन्नीसवां तक, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट जल्दी से वीडियो को पुश करके ले लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों हम देखिए आगे अब आपको क्वेश्चन दिखा देते हैं। ये देखिए हमारे ऊपर किसका उपकार है, देखिए ये तो अभी उन्नीसवें का था, अब देखिए इसका हमारे ऊपर किसका उपकार है, इसमें लिखना है आपको, देख लीजिए जल्दी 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 दोस्तों देख लीजिए। ये गद्य पद के आपके हैं, ठीक है। यदि आप अच्छे से बुक रीड किए हैं तो तुरंत से आप इन सभी का उत्तर बता देंगे। देखिए विषावन निम्नलिखित में पद्यांश के संदर्भ सहित व्याख्या करना है। संतो देखत जग बरौना, साच कहो तो मारन धावे, झूठ जग पतियाना। देखिए आप एक दो लाइन पढ़ेंगे, यदि अच्छे से पढ़ें तुरंत जान जाएंगे किस चैप्टर से लिया गया है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम दिखा देते हैं। ये रहा दोस्तों, देखिए इक्कीसवां निम्नलिखित गद्यांश की संदर्भ सहित व्याख्या, आपको संदर्भ भी लिखना है, प्रसंग भी लिखना है, फिर व्याख्या करनी है, ठीक है दोस्तों, संदर्भ सहित व्याख्या करनी है, ठीक है। और काव्यगत सौंदर्य भी डाल देंगे तो आपका सबसे अट्रैक्टिव हो जाएगा, अलग हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। काव्यगत सौंदर्य लिखना बहुत जरूरी होता है। चलिए बाईसवां नंबर देख लीजिए। आप सुदामा नगर भोपाल में रहते हैं, आपके मोहल्ले में गंदगी व्याप्त है जिससे बीमारियां फैल रही हैं। सफाई व्यवस्था हेतु मुख्य स्वास्थ्य अधिकारी को नगर निगम को पत्र लिखिए। आपको प्रार्थना पत्र लिखना है, ठीक है। मान लीजिए आप सुदामा नगर भोपाल में रह रहे हैं तो आपके मोहल्ले में गंदगी छा गई है, तो आपको स्वस्थ अधिकारी को पत्र लिखना है, प्रार्थना पत्र। आप प्रार्थना पत्र नहीं लिखना जानते तो कमेंट करिए, हम उसका भी वीडियो बना देंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे दिखा देते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा, देखिए आपके क्षेत्र में ऐसे में अथवा में यदि वो नहीं आ रहा तो आपके क्षेत्र में अधिक अधिक वर्षा से हुए नुकसान से दुखी पिता को एक पुत्र का संतावना पत्र लिखिए, ठीक है दोस्तों। देखिए आपके गांव में यदि वर्षा नहीं, वर्षा से बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया तो आपको दुखी पिता के एक पुत्र का संतावना पत्र लिखना है, ठीक है। देखिए हमारा लास्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, तेईसवां नंबर। देखिए इसमें लिखना है निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है, ठीक है। यानी ये जो विषय दिए गए हैं इन सभी विषयों में से हमें इन पर एक निबंध लिखना है। जैसे वर्तमान समस्या कोरोना है, क्या है वर्तमान समस्या दोस्तों? कोरोना। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसे आना ही आना रात, ठीक है। हर एक एग्जाम में आएगा, छमाही एग्जाम में आएगा, सालाना एग्जाम में भी आएगा ये, ठीक है दोस्तों।
एक तो पर्यावरण, बस आ, आपको क्या करना है, तीन चीज़। देखिए वर्तमान समस्या कोरोना को या एक याद कर लेना है, किस लिए हम बता रहे हैं। देखिए ये जब आपका वार्षिक एग्जाम होता है तब के लिए हम बता रहे हैं, ठीक है। मोबाइल और इंटरनेट का अभी के लिए तो ये आ गया है, लेकिन ये हमेशा आएंगे, ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो I hope दोस्तों कि आप सभी लोगों को ये प्रश्न क्लियर हुए होंगे। यदि इनका उत्तर चाहिए तो कमेंट करिए, तो मैं तुरंत सोल्यूशन भी दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद दोस्तों।